साथियों यहाँ पे अपनी की एंट्री 115 पे है और यहाँ पे मार्केट ने अपने को एंट्री दे चुका है, ठीक है। तो चलो इंतजार करते हैं और 115 जैसे अपनी एंट्री हुई है एंड उसके बाद देखना मार्केट कितना बड़ा move करेगा और कितना अच्छा move करेगा। तो चलो करते हैं इंतजार और देखो कितना बढ़िया move करेगा। पहले इस कैंडल को हम क्लोज होने देते हैं क्योंकि 115 पर अपनी एंट्री हुई है एंड उसके बाद देखो मार्केट अभी 118 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो हम यही इंतजार कर रहे थे कि मार्केट जब तक अपने सेटअप में नहीं आएगा तब तक हमें एंट्री नहीं करना है। तो 115 से 120 तक अभी तक जा चुका है, आप देख सकते हैं 122, 123 और देखो कितना बढ़िया move आएगा, ये चीज़ आप जरूर देखना है। 123 तक अभी तक पहुंच चुका है, आप अंदाज़ा लगा लो 115 से 123 तक अभी तक जा चुका है। और देखो जब तक कैंडल कोई क्लोज नहीं करेगा और सामने वाला कैंडल को हाई को ब्रेक ना करेगा तब तक हमें एग्जिट नहीं मारना है। तो 126, 127, चलो 127 अभी तक मार्केट जा चुका है, 128, 129, ओके 130, चलो गुड। 115 पे हमने अभी एंट्री किया है और आपको हम पहले से ही यहाँ पे सारा कुछ लिख के रखे हुए हैं कि अपना एंट्री प्राइस 115 है और 115 से आप देख लो 131 के ऊपर चला गया, 15 पॉइंट अभी तक मिल चुका है। 131 के ऊपर अभी ये ट्रेड कर रहा है, 15 पॉइंट अभी तक मिल चुका है। आप देखो कितना बढ़िया पॉइंट मिला है क्योंकि मार्केट में बहुत अच्छा move है। 135, गुड। चलो देखो अभी जब तक एग्जिट मारने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, 10 पॉइंट ही लो, 15 पॉइंट, जो पॉइंट मिलेगा उससे कम ही लो, कोई दिक्कत नहीं है, बट परफेक्ट आपको एग्जिट मारने का ऑप्शन मिलना चाहिए। 135 तक ये गया है, ठीक है, तो 135 तक गया है और इस कैंडल का क्लोजिंग करने का इंतजार करते हैं। देखो जब भी हम एंट्री करते हैं वहां पे मार्केट देख रहा ना कि जहां पे एंट्री होता है वहां से मार्केट बहुत जल्दी शूट करता है। इसके पीछे का राज बस वही होता है कि आप कहाँ पे एंट्री कर रहे हैं वहां पे कंफर्म बाइंग आनी चाहिए। और जहां पे हमने एंट्री किया 115 पे और देखो उसके बाद कितना बढ़िया कंफर्म बाइंग आया है और कंटिन्यू वहां से मार्केट 135, अगर ये कैंडल इस कैंडल को ब्रेक नहीं करता, हाई को ब्रेक नहीं करता तो एग्जिट कर लेंगे। इस कैंडल अगर ये कैंडल को ब्रेक नहीं करता तो एग्जिट कर लेंगे, यानी कि अगर एक सौ सैंतीस, एक सौ सैंतीस अगर ये कैंडल हो जाता तो फिर वेट करेंगे, अगर 137 नहीं होगा तो फिर यहाँ पे अपना एग्जिट मार लेंगे। तो चलो इंतजार करते और देखते हैं कि या ये एक मिनट के टाइम फ्रेम पे 137 होता है या नहीं। चलो एक सौ छत्तीस, एक सौ छत्तीस पॉइंट कुछ, एक सौ सैंतीस अभी तक तो नहीं हुआ बट आसपास है, चलो ठीक है। तो अभी भी एग्जिट मारने का ऑप्शन नहीं दिया है, 137 के ऊपर अभी ट्रेड कर रहा है। अब देखो कितना मस्त move है, 137 के ऊपर अभी तक ट्रेड कर रहा है। तो 115 पे हम लोगों ने एंट्री किया, 115 पे अपनी एंट्री है एंड आप यहाँ पे देख लो 137 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो 22 पॉइंट अभी तक मिल चुका है, 22 पॉइंट अभी तक मिल चुका है, अंदाजा लगा लो 22 पॉइंट मायने रखता है मेरे भाई, बहुत होता है 22 पॉइंट अभी तक, 22 पॉइंट अभी भी अभी हमें लग रहा है कि पोजिशनल अगर आप ट्रेड करेंगे तो अगर इस हाई को ब्रेक नहीं करेगा ना तो एग्जिट मार लेना है, इस हाई को ब्रेक नहीं करेगा तो एग्जिट मार लेना, 138 के ऊपर नहीं जाएगा तो। अब देखो ये 138 के ऊपर भी हमको लग रहा है निकल जाएगा, निकल गया। अब क्या करोगे, अभी तक एग्जिट नहीं मारने का ऑप्शन दिया, अभी तक एग्जिट मारने का ऑप्शन नहीं दिया। 143, चलो कितना बढ़िया move आ रहा है, 144, गुड। अब देखो कि कहाँ तक ये जाएगा, 144 कम नहीं है, बहुत पॉइंट हमारे अनुसार, चलो ठीक है, बहुत अच्छा है। अब इस पर एग्जिट कर लेना चाहिए, ठीक है। 140 के ऊपर एक सौ चौवालीस, एक सौ पैंतालीस एग्जिट कर लेना चाहिए क्योंकि काफ़ी पॉइंट मिल गया है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख लो, अगर 145 के ऊपर, 145 पे सब लोग एग्जिट कर लो, कोई टेंशन नहीं है, जो होगा मतलब देखो मार्केट में कम नहीं है, बहुत अच्छा move है, ठीक है। अगर पोजिशनल ट्रेड करोगे तो थोड़ा सा कम भी हो सकता है, तो पोजिशनल ट्रेड में थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, बट 145 पे अपना एग्जिट कंफर्म। चलो 145 पे अगर आपकी एग्जिट हुई है तो जोड़ लो 30 पॉइंट मिला है सर, एक लॉट में 30 पॉइंट, एक लॉट में 30 पॉइंट मिला है, एक लॉट में 30 पॉइंट मिला है, 30 पॉइंट मतलब आप सोच सकते हैं कि कितना मिला, कितना मिला 30 पॉइंट एक लॉट में, ओके। तो आप जोड़ लो 30 इंटू फिफ्टी, ठीक है, यानी कि एक लॉट में आपको कितना मिल गया आप देख लो, पंद्रह सौ रुपया, ओके, पंद्रह सौ रुपया एक लॉट में आपको यहाँ पे मिल चुका है। देखो अब जो पोजिशनल ट्रेडर होगा उसके लिए तो और बेहतरीन है। देखो पोजिशनल ट्रेड में हमने क्या बता रखा है कि थोड़ा कम पॉइंट मिलेगा, जब तक इस लो को ब्रेक नहीं करेगा तब तक आपको एग्जिट नहीं करना पड़ता, जब तक अपने लो को ब्रेक नहीं करेगा तब तक आपको एग्जिट नहीं करना पड़ता। और ये देखो कोई भी कैंडल ऐसा बनाए जो अपने लो को ब्रेक करे, आज तक अभी तक कोई नहीं बनाया है। तो ये कैंडल हमको लग रहा है ये आपको साबित कर सकता है लो को ब्रेक करने में, लेकिन अभी तक तो नहीं है। चलो लो के आसपास है। और देखो जैसे क्लोजिंग करेगा लो के आसपास, आप मान लिया जाए कि अगर पोजिशनल ट्रेड करते हो तो इसको आपको एग्जिट कर लेना है, तब तक जब तक कि हाई को ब्रेक करते हुए जाता तब तक आप वेट करते रहेंगे। इस कैंडल में हमें लग रहा है कि अभी और लंबा एक हाई आपको देखने को मिलेगा। रीज़न क्या है? तो बेस्ट रीज़न यही है कि इसको जैसे ब्रेक करेगा फिर देखना कितना बढ़िया एक और move आएगा, ठीक है। तो ये कैंडल का क्लोज होने का इंतजार करते हैं, छह सेकंड और बचा हुआ है, फिर देखना मार्केट अभी और ऊपर की तरफ move करेगा, अभी और जाएगा। रीज़न क्या है कि रीज़न अभी मार्केट में हमको अच्छा दिख रहा है, मार्केट यहाँ से मार्केट और move करते हुए जाएगा, क्योंकि मार्केट जिस हिसाब से यहाँ पे एक डॉजी कैंडल बनाया है और ये इस डॉजी कैंडल को ब्रेक करेगा तो फिर से एक लंबा आपको move देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलो इंतजार करो और देखो कितना लंबा move आपको देखने को मिलेगा। चलो एक सौ बावन के ऊपर। तो पोजिशनल ट्रेड में यही होता है कि आपको इंतजार करना होता है एंड जब जब उसके हाई को ब्रेक होता है तब तब आपको इंतजार करना है। देखो ये कैंडल बना, इस हाई को ब्रेक किया, ये कैंडल इस हाई को, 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 और ये कैंडल इस हाई को भी ब्रेक कर गया, ठीक है। अगर कोई भी कैंडल उसके लो को ब्रेक करता, अगर हाई को नहीं ब्रेक करता तो फिर आप वहां पे एग्जिट मार सकते थे, ठीक है। तो ये चीज़ें होता है ये पोजिशनल ट्रेड के लिए। पोजिशनल में थोड़ा दो चार पाँच पॉइंट कम मिलता है, दस पॉइंट कम मिलता है, लेकिन हाँ लंबा पॉइंट भी आपको मिलता है, ठीक है। तो पोजिशनल हम लोग इसी आधार पर वेट करते हैं। एंड स्कैल्पिंग की बात किया जाए तो जब अपना एंट्री होता है वहाँ से अकॉर्डिंग टू तीस पॉइंट बहुत है, कम नहीं है, तीस पॉइंट बहुत है, ठीक है। तो एक लॉट में पंद्रह सौ मिल रहा था, कम नहीं है। और अब पोजिशनल ट्रेड की बात किया जाए तो अभी तक यहाँ पे एग्जिट करने का ऑप्शन नहीं मिला। देखो क्योंकि हर कैंडल अपने हाई को लो को नहीं ब्रेक, ब्रेक कर रहा है, लेकिन हाई को ब्रेक कर रहा है। तो ये कैंडल डिसाइड करेगा कि पोजिशनल अगर इसके नीचे आ जाता है तो आप एग्जिट कर लो। इसके नीचे अगर आ जाता है एक सौ अड़तीस के नीचे तो एक सौ सैंतीस पे आप अपना स्टॉप लॉस लिया, एक सौ सैंतीस पे अपना स्टॉप लॉस लिया, वन थर्टी सेवन पे अपना स्टॉप लॉस लिया, ठीक है, वन थर्टी सेवन पे अपना स्टॉप लॉस लिया। अगर जाता है तो दे दो स्टॉप लॉस। वन थर्टी सेवन पे अपना स्टॉप लॉस लिया, one thirty seven, okay, one thirty seven पे अपना स्टॉप लॉस लिया आप सब लोग वन थर्टी सेवन पे। एंड वन थर्टी सेवन पे अगर मार्केट आ जाता है तो दे दो, कोई दिक्कत नहीं है, आपके लिए बहुत है, कम नहीं है।
ठीक है। तो 137 अपना स्टॉप लॉस रहेगा, 137 जैसे हुआ आप निकल जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं होगा तो वेट करो, 137 पे स्टॉप लॉस लगा करके बैठ जाओ, कोई टेंशन नहीं है। क्योंकि ये जो है आपकी अगर पोजिशनल करते हैं तब की मैं बात बता रहा हूँ। 137 पे आप स्टॉप लॉस लगा के बैठ जाओ आराम से, देखो मार्केट क्या हो रहा है। अगर यहाँ से टाइम डीके करके अगर निकल गया 137 ना हो करके तो फिर आपके लिए बल्ले बल्ले होगा। अगर 137 हो गया चलो अपना एग्जिट हो गया, यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट कर गया, ठीक है। तो ये चीज़ें होता है, इस चीज़।